Hello everybody, welcome to your own channel Study Blaster and my name is Dinesh Arya. Today we are going to talk about the exercise of modals. आज हम बात करने जा रहे हैं मॉडल्स की एक्सरसाइज के ऊपर। पिछला हमारा जो वीडियो था वो आपको आई बटन में मिल जाएगा और जहां पर हमने बात की है मॉडल्स के कैसे यूजेस होते हैं और किस तरह से इनका यूज़ किया जाता है। तो पहले आप उस वीडियो को देखिए और उसके बाद आप एक्सरसाइज कीजिए। ये वीडियो सभी के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जितने भी हमारे आरबीएससी यानी कि राजस्थान बोर्ड के स्टूडेंट्स हैं या फिर उत्तराखंड बोर्ड या फिर यूपी बोर्ड या फिर एमपी बोर्ड या फिर सीबीएसई के जितने स्टूडेंट्स हैं, सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो है, क्योंकि यहाँ से सारे क्वेश्चंस जो हैं एग्जाम में पूछे जाते हैं। साथ ही साथ जो लोग स्पोकन कर रहे हैं उनके लिए भी ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, इसीलिए वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें। हम एक एक चीज़ के ऊपर बात करेंगे, तो आइए चलते हैं ज़्यादा देर नहीं करते हुए हमारे एक्सरसाइज के ऊपर। तो हमारा पहला सेंटेंस देखिए कि ही सक्सीड इन लाइफ, यानी कि यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आपको बताया गया था जैसे कि पिछले वीडियो में कि जहाँ पर एक्सक्लेमेशन मार्क आती है तो वहाँ पर हम मे का यूज़ करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर एक्सक्लेमेशन मार्क की वजह से हम यहाँ पर क्या यूज़ करेंगे, may, may he succeed in life. या फिर मैं कहूँ कि किसी को विश करने के लिए या ब्लेस करने के लिए या फिर कर्स करने के लिए हम मे का यूज़ करते हैं। तो यहाँ पर इसीलिए मे का यूज़ किया जाएगा प्रेजेंट के रेफरेंस में। The sky is cloudy, it may rain today. यहाँ पर क्या आएगा हमारा मे, यानी कि जब पॉसिबिलिटी होती है, जब पॉसिबिलिटी होती है तब हम क्या यूज़ करते हैं, हम मे का यूज़ करते हैं, ठीक है। ये भी ध्यान रखिएगा, या आपको बताया हुआ है पिछले वीडियो में। She prayed that God might bless him. अब देखिए ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर अभी मैंने ऊपर आपको कहा था कि विश, ब्लेस और कर्स करने के लिए मे का यूज किसके रेफरेंस में, प्रेजेंट के रेफरेंस में। और इसी तरह से विश, ब्लेस और कर्स का यूज किया जाता है पास्ट के रेफरेंस में, ठीक है। ये सेंटेंस पास्ट कैसे नजर आ रहा है, देखिए यहाँ पर she prayed, यानी कि प्रेड यहाँ पर second form of the verb है, ठीक है। प्रेड क्या है यहाँ पर, second form of the verb है, और वर्ब का सेकंड फॉर्म शो करता है किसको, वर्ब का सेकंड फॉर्म शो करता है आपके पास्ट को, ठीक है। इसीलिए यहाँ पर हमने यूज किया है किसका, माइट का। I not solve this puzzle, यानी कि I can not solve this puzzle. यहाँ पर पजल सॉल्व नहीं कर सकता है, ये उसकी क्या दिखा रहा है, एबिलिटी को दिखा रहा है या फिर अनएबिलिटी को दिखा रहा है, ठीक है। तो एबिलिटी या फिर अनएबिलिटी को शो करने वाले सेंटेंस में हम यूज करते हैं किसका, कैन का, ठीक है। ये भी ध्यान रखिएगा कि एबिलिटी या फिर आपकी कैपेबिलिटी या कैपेसिटी को शो करने वाला सेंटेंस किसमें होगा, कैन के रेफरेंस में होगा, और किस रेफरेंस में होगा, प्रेजेंट के रेफरेंस में होगा। ये भी ध्यान रखिएगा, एबिलिटी को शो करने वाला सेंटेंस प्रेजेंट के सेंस में हम उसका यूज करेंगे कैन का, ओके। अगला सेंटेंस है I can read without glasses. यहाँ पर भी किस चीज को दिखा रहा है, यहाँ पर भी आपकी एबिलिटी शो हो रही है, तो इसीलिए यहाँ पर can use होगा, ठीक है। जब तक हमें पास्ट की कुछ क्लू नहीं मिल जाती है तब तक हम उस सेंटेंस को प्रेजेंट के अंदर ही मानेंगे। अब देखिए नेक्स्ट हमारा they not understand this passage, यानी कि यहां पर भी हमें कैन का यूज करना पड़ेगा क्योंकि यहां पर भी एबिलिटी या फिर कैपेसिटी की बात हो रही है और किस रेफरेंस में हो रही है, प्रेजेंट के रेफरेंस में हो रही है, तो इसीलिए यहाँ पर यूज किया जाएगा किसका, कैन का। अगला सेंटेंस है can you lift this box. यहाँ पर उसकी कैपेसिटी की बात हो रही है और कैपेसिटी की बात किस में हो रही है, प्रेजेंट के अंदर हो रही है, तो इसीलिए यहाँ पर भी हम यूज करेंगे किसका, कैन का यूज करेंगे। यहाँ पर भी हम किसका यूज करेंगे, कैन का यूज करेंगे। तो यहाँ पर क्या आएगा, can you lift this box. She solve this puzzle, sorry she solve this type of problem. अब यहाँ पर फिर से हमारी उसकी कैपेसिटी नजर आ रही है, देखिए सॉल्व कर सकती है, यानी कि ये वर्ब क्या है, यहाँ पर किस तरह का मोड दिख रहा है, सॉल्व करने का, यानी कि कैपेसिटी का। तो इसीलिए she can solve this type of problem, कि वो इस तरह की प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकती है। I said that I could solve the problem. अब यहाँ पर देखिए सेड जो है ये है फिर से वर्ब का सेकंड फॉर्म, और वर्ब का सेकंड फॉर्म होने की वजह से यहाँ पर हम कुड का यूज करेंगे। हालांकि यहाँ पर भी कैपेसिटी की बात आ रही है, कैपेसिटी या फिर कैपेबिलिटी या फिर एबिलिटी की बात आ रही है, लेकिन ये किस रेफरेंस में आ रही है, पास्ट के रेफरेंस में। तो पास्ट के रेफरेंस में जब ये बात की जाएगी तो उस समय पर हम यूज करेंगे कुड का यूज। तो इसीलिए यहाँ पर क्या यूज आएगा, could. I did all that, ये देखिए मैंने वो सब कुछ किया, डिड यहाँ पर सेकंड फॉर्म है फिर से, यानी कि पास्ट को शो कर रहा है। I did all that I could, मैंने वो सब किया जो मैं कर सकता था। ठीक है, ये वही सेंटेंस है, मैंने वो सब किया जो मैं कर सकता था। तो इसीलिए यहाँ पर पास्ट के रेफरेंस में बात हुई है किसकी, कैपेसिटी की। तो कैपेसिटी की बात अगर पास्ट के रेफरेंस में होगी तो हम यूज करेंगे कुड का। तो ये सारी चीजें थी, ये दस हमारे सेंटेंसेस थे, और भी सेंटेंसेस पर हम बात करेंगे। पहले आप इन सारी चीजों को एक बार उतार लीजिए, टेक योर टाइम प्लीज। आइए चलते हैं हमारे अगले सेंटेंसेस पर। तो हमारा पहला सेंटेंस है यहाँ पर Shivani run very fast when she was ten years old, यानी कि शिवानी बहुत तेज दौड़ सकती थी जब वो दस साल की थी। तो यहाँ फिर से कैपेसिटी की बात आ रही है, लेकिन कैपेसिटी की बात किसमें हो रही है, पास्ट के अंदर। तो इसीलिए हम यहाँ पर यूज करेंगे कुड का, कि Shivani could run very fast when she was ten years old, कि शिवानी जब दस साल की थी तो वह बहुत तेज दौड़ सकती थी। यहाँ पर देखिए आई कम इन सर, जब भी आपको ऑफिशियल परमिशन लेनी हो, जब भी आपको ऑफिशियल परमिशन लेनी हो, आप पिछला वीडियो ज़रूर देखें, वहाँ पर इन सारी चीज़ों को बहुत ही डिटेल में एक्सप्लेन किया हुआ है। जब भी आपको ऑफिशियल परमिशन लेनी हो तो आप यूज़ करते हैं मे का, तो इसीलिए यहाँ पर क्या होगा, may I come in sir. ठीक है, इसी तरह से देखिए अभी थोड़ी देर पहले हमने बात की थी कि ब्लेस, विश और कर्स के लिए हम किसका यूज़ करते हैं प्रेजेंट के अंदर, मे का, तो मे गॉड ब्लेस यू. ठीक है, मे यू लिव लॉन्ग, यहाँ पर फिर से ब्लेस करने की बात आ रही है तो may you live long. We play so that we may have good health, यहाँ पर मे का यूज देखिए, सो that और इन ऑर्डर that, ये एग्जाम में ध्यान रखिएगा, इन ऑर्डर that, इन दोनों के साथ अगर ये दोनों चीज़ें सेंटेंस के बीच में आती हैं तो वहां पर मे का यूज किया जाता है। किस सेंस में, पर्पस को शो करने के लिए। किसके लिए, पर्पस को शो करने के लिए। आपको पिछले वीडियो में बात बता दी गई है, है ना, इसीलिए मैं कह रहा हूं कि पिछला वीडियो जो है वो बहुत खास हो जाता है, इसमें तो हम सिर्फ एक्सरसाइज कर रहे हैं। तो we play so that we may have a good health. ठीक है, हम खेलते हैं ताकि हम एक अच्छी हेल्थ को प्राप्त कर सके, एक अच्छी हेल्थ हम ले सकें या गेन कर सकें, उसी के लिए हम खेलते हैं। We labours hard in order that, अभी थोड़ी देर पहले बात की है, in order that she may get good marks, ठीक है, कि वो बहुत कठिन मेहनत करती है ताकि वो अच्छे मार्क्स लेकर आ सके, ठीक है। He works hard so that he may earn good livelihood, वो बहुत कठिन मेहनत करता है ताकि वह एक अच्छी आजीविका कमा सके। लिवलीहुड का मतलब आजीविका, ठीक है। इसी तरह से they practise regularly so that they may win the match, वो रेगुलरली प्रैक्टिस करते हैं ताकि वे मैच को जीत सकें। इसी के साथ अगला देखिए, मे गॉड हेल्प you, ठीक है, मे गॉड हेल्प you, ये फिर से आ गया आपका ब्लेस करने के लिए, तो यहाँ पर फिर से हम यूज करेंगे मे का। The sky is not cloudy, इस सेंटेंस को बहुत इंपॉर्टेंट आप लिख लीजिएगा, ये बहुत ज़्यादा एग्जाम में आता है यहाँ से क्वेश्चन, ठीक है। The sky is not cloudy but change in weather is always possible, कि आसमान जो है वो क्लाउडी नहीं है लेकिन मौसम में जो परिवर्तन होता है, जो चेंज होता है, वो तो हमेशा पॉसिबल है। तो it rain today, तो यहाँ पर मे का यूज़ करें या फिर माइट का यूज़ करें, तो इसीलिए यहाँ पर रिमोट पॉसिबिलिटी के लिए प्रेजेंट के अंदर हम यूज़ करते हैं माइट का, यानी कि जब बादल नहीं छाए हुए हैं तब भी बारिश होने की संभावना रहती है, तो उस कंडीशन में हम उसे क्या मानेंगे, रिमोट पॉसिबिलिटी, यानी कि बारिश होने की संभावना कैसी है, बहुत ही नाममात्र की है, तो इसीलिए हम इसे कहते हैं रिमोट पॉसिबिलिटी, ठीक है। क्या कहते हैं, रिमोट पॉसिबिलिटी, यानी कि बहुत ही नाममात्र की संभावना, अगर हिंदी में हम कहें तो क्षीण संभावना, ठीक है, बिल्कुल कम, नाममात्र की, ठीक है, क्या कहेंगे हम, नाममात्र की। तो नाममात्र की संभावना जब होती है प्रेजेंट के अंदर, तो हम प्रेजेंट के अंदर भी माइट का यूज कर सकते हैं मे की बजाय, ठीक है। और अगर हमें यही सेंटेंस इस तरह से कहना है कि the sky is full of cloudy, है ना, तो it may rain today, तो अभी आसमान जो है किससे भरा हुआ है, बादलों से भरा हुआ है, तो इसीलिए बारिश हो सकती है, इसलिए आज बारिश हो सकती है। तो वहाँ पर तो देखिए क्लाउड है, लेकिन यहाँ पर क्लाउड बिल्कुल नहीं है, फिर भी बारिश हो सकती है। तो पॉसिबिलिटी किस में ज़्यादा है, जहाँ पर क्लाउड है वहाँ पर पॉसिबिलिटी ज़्यादा है, जहाँ पर क्लाउड नहीं है वहाँ पर पॉसिबिलिटी बिल्कुल कम है। तो जब पॉसिबिलिटी बिल्कुल कम हो जाएगी प्रेजेंट के अंदर, तो प्रेजेंट के अंदर भी हम माइट का यूज़ कर लेंगे। वैसे जनरली माइट का यूज़ पास्ट के अंदर किया जाता है। क्लियर है बात? तो प्लीज़ आप अपना टाइम लीजिए और इन सारी चीज़ों को एक बार नोट डाउन कर लीजिए, फिर हम आगे की बात करते हैं। Thanks a lot. आइए चलते हैं हमारे नेक्स्ट सेंटेंसेस के ऊपर, जहां पर कि हम विल और शैल के ऊपर जो है बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन होता है सभी बच्चों को। तो यहाँ पर देखिए विल और शैल का जो यूज़ है वो आप अच्छे से देखिएगा। देखिए जनरली आप अगर टेंसेस की बात करें तो टेंसेस के अंदर आप आई और वी के साथ शैल का यूज़ करते हैं, लेकिन मॉडल्स के अंदर आई और वी के साथ हम विल का यूज़ करते हैं। इसीलिए मैं कह रहा हूं कि पिछला वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। देखिए आई और वी के साथ विल का यूज़ कब करते हैं, जब हमें किसी को कमांड देनी हो तब हम यूज़ करते हैं, या फिर हमें प्रॉमिस देना हो तब हम यूज़ करते हैं, या फिर अश्योरेंस देनी हो तब हम यूज़ करते हैं, या फिर डिटर्मिनेशन के लिए भी हम यूज़ करते हैं किसका, आई और वी के साथ विल का। और डिटर्मिनेशन के साथ साथ ही आपको थ्रेट या फिर वार्निंग यानी कि धमकी या फिर चेतावनी देने के लिए भी आई और वी के साथ विल का यूज किया जाता है, बाकी सबके साथ शैल का यूज किया जाता है। तो देखिए पहला sentence, he shall be appointed, यानी कि उसे अपॉइंट किया जाएगा। यहाँ पर ये अश्योरेंस वाली बात आ रही है, यानी कि सुनिश्चित कर दिया गया है कि उसे अपॉइंट किया जाएगा। ये पैसिव में है ये कंस्ट्रक्शन, ध्यान रखिएगा। He shall be appointed, clear है? यहाँ पर ही है इसीलिए शैल लगाया। आई और वी होता तो हम क्या यूज करते, विल का, तो ही शैल बी अपॉइंटेड। इसी तरह से he will pay you on Sunday या फिर he shall pay you on Sunday, answer दीजिएगा आप, देखिएगा कमेंट बॉक्स में। तो यहाँ पर क्या आएगा, he shall pay on Sunday. यहाँ पर प्रॉमिस है, प्रॉमिस की बात आ रही है कि वह संडे को जो है पे कर देगा, ठीक है। यू, यू के साथ फिर से मैंने आपको बताया कि शैल आई और वी के साथ ही विल आएगा, बाकी सबके साथ तो शैल आएगा। तो फिर से यहाँ पर शैल का यूज होगा, you shall do what I say, कि तुम्हें वो सब करना होगा जो मैंने कहता हूं या जो मैंने कहा, ठीक है, जो मैं कहता हूं वो तुम करोगे। तो यहाँ फिर से किसकी बात आ रही है, कमांड की, यानी कि ऑर्डर देने की बात आ रही है, किसी को आदेश देने की बात आ रही है। तो वहां पर भी हम आई और वी के साथ विल और बाकी सबके साथ शैल। नोबडी विल आएगा या फिर शैल आएगा। देखिए आई और वी के साथ विल, बाकी सबके साथ शैल। तो नोबडी भी क्या है, आई और वी में से तो नहीं है, तो इसीलिए नोबडी के साथ भी हम किसका यूज करेंगे, शैल का यूज करेंगे। Nobody shall write on the bench. यहां पर फिर से कमांड दी जा रही है, यानी कि आदेश दिया जा रहा है कि कोई भी बेंच पर नहीं लिखेगा, इसीलिए nobody shall write on the bench. अगला देखिए, I never speak to her, यानी कि यहां पर डिटर्मिनेशन की बात आ रही है। किसकी बात आ रही है, डिटर्मिनेशन की, और आई के साथ हमने बताया था विल, यहां पर शैल नहीं यूज होगा, क्या यूज होगा, will. I will never speak to her, कि मैं उससे कभी बात नहीं करूंगा। इसी तरह से I will achieve my goal, कि मैं अपना गोल जो है वो अचीव कर लूंगा। फिर से डिटर्मिनेशन की बात आ रही है, तो इसीलिए यहां पर हम क्या लगाएंगे, विल लगाएंगे। I will beat you, यहां पर फिर थ्रेट करने की या फिर वार्निंग देने की बात आ रही है, तो इसीलिए यहां पर क्या होगा, आई के साथ will, I will beat you. आप टेंसेस में बिल्कुल भी मत जाइएगा, टेंसेस अलग है, टेंसेस में इसका यूज अलग होता है और मॉडल्स के अंदर इसका यूज अलग होता है। We will kill him, यहाँ पर फिर से वार्निंग आ रही है या फिर थ्रेट आ रहा है, तो थ्रेट या वार्निंग के केस में हम किसका यूज करते हैं, आई और वी के साथ फिर से विल का यूज करते हैं, तो we will kill him, ठीक है, क्लियर हो गई बात। We will try to help you in this project, यहाँ पर फिर से हमने क्या दी है, अश्योरेंस दी है, यानी कि सुनिश्चित कर दिया कि हम आपकी इस प्रोजेक्ट में सहायता करेंगे, तो इसीलिए यहाँ पर क्या आएगा, we will try to help you in this project. Clear है बात। You work hard, यानी कि यहाँ पर एडवाइस देने की जब बात आती है, ध्यान रखिएगा एडवाइस के केस में या फिर सजेशन के केस में एडवाइस के केस में और सजेशन के केस में हम किसका यूज करते हैं? शुड का यूज करते हैं। किसका यूज करते हैं? शुड का यूज करते हैं। किसके केस में? सजेशन या फिर एडवाइस के केस में। तो इसीलिए यहाँ पर क्या आएगा? You should work hard, यानी कि तुम्हें कठिन मेहनत करनी चाहिए। You should take medicine on time, यानी कि तुम्हें टाइम पर मेडिसिन लेनी चाहिए। ये क्या है? सजेशन है या फिर एडवाइस है। किसी को सलाह देना या फिर एडवाइस देने के सेंस में शुड का यूज किया जाता है। प्लीज टेक your time, आप इन सभी चीज़ों को एक बार नोट कर सकते हैं। फिर हम चलेंगे हमारे नेक्स्ट सेंटेंसेस के ऊपर। आइए चलते हैं हमारे नेक्स्ट सेंटेंसेस के ऊपर, जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और देखिए ये वीडियो जैसे जैसे आगे चल रहा है आपको बहुत सारी चीज़ें पता लगती जा रही हैं। ये सिर्फ हम एक्सरसाइज कर रहे हैं, इससे एक्सरसाइज को करने से पहले आप पिछला वीडियो ज़रूर देख लीजिएगा। आइए चलते हैं हमारे नेक्स्ट सेंटेंस पर। वन ओबे वंस एल्डर्स, यानी कि प्रत्येक व्यक्ति को अपने बड़ों का क्या करना चाहिए? ओबे करना चाहिए, यानी कि आज्ञा का पालन करना चाहिए। तो इसीलिए यहाँ पर शुड आएगा। जब मॉरल ड्यूटी को शो करने के लिए, यानी कि हमारा नैतिक कर्तव्य जो है उसे दिखाने के लिए हम किसका यूज़ करते हैं? शुड का यूज़ करते हैं। You should speak the truth, यानी कि तुम्हें सत्य बोलना चाहिए। तो यहाँ पर भी मॉरल ड्यूटी की बात आ रही है, तो इसीलिए यहाँ पर भी क्या यूज़ किया जाएगा? शुड का यूज़ किया जाएगा। अगला सेंटेंस देखिए, work hard lest you should fail. Exam के अंदर अगर आपको लेस्ट दिखाई देता है, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बता रहा हूँ, बिल्कुल ध्यान रखिएगा। अगर एग्जाम के अंदर आपको लेस्ट दिखाई देता है तो लेस्ट के बाद वाले सेंटेंस में यूज करना है आपको शुड का। लेस्ट के बाद वाले सेंटेंस में आपको यूज करना है शुड का। और इस लेस्ट का मीनिंग यहाँ पर होता है कहीं ऐसा ना हो या फिर वरना। हम कहते हैं ना कि work hard lest you should fail, यानी कि कठिन मेहनत करो वरना तुम फेल हो जाओगे, या फिर कठिन मेहनत करो कहीं ऐसा ना हो कि तुम फेल हो जाओ। तो यहाँ पर क्या आएगा? इसीलिए शुड आएगा। देखिए लेस्ट को ध्यान रखिएगा, एग्जाम में बहुत बार ये क्वेश्चन पूछा गया है और आपको कुछ नहीं करना है, लेस्ट देखना है पूरे सेंटेंस के अंदर। Move fast lest you should miss the class, कि जल्दी करो कहीं ऐसा ना हो कि तुम्हारी क्लास जो है वो मिस हो जाए, ठीक है, क्लास जो है वो छूट जाए। तो इसीलिए यहाँ पर भी किसका यूज करेंगे? शुड का यूज करेंगे। If I were a bird I would fly in the sky. अब वुड का यूज यहाँ पर किया जाएगा और किस रेफरेंस में किया जाएगा? देखिए यहाँ पर इमेजिनेशन के लिए, इमेजिनेशन के लिए या फिर इमेजिन करने के लिए या सपोजिशनल सेंटेंसेस हम इन्हें बोलते हैं, ठीक है, टेंसेस के अंदर हम इन्हें पढ़ेंगे। लेकिन यहाँ अभी आपको बात ये ध्यान रखनी है कि इमेजिन करने के लिए ऐसा कोई काम जो कि पास्ट में हो जाता तो शायद आप उस चीज़ को कर लेते हैं ना, लेकिन वो काम हुआ नहीं, तो उस सेंस में हम किसका यूज़ करते हैं? वुड का यूज़ करते हैं इफ़ वाले सेंटेंस के बाद वाले सेंटेंस में, यानी कि if condition के साथ। देखिए पहला सेंटेंस तो if I were a bird, वैसे तो आई के साथ जनरली हम क्या लगाते हैं? वॉज लगाते हैं, लेकिन यहाँ सभी तरह के सब्जेक्ट के साथ इमेजिनेशन करने के लिए हम क्या लगाते हैं? वर का यूज करते हैं, ठीक है। If I were a king, जैसे कि मैं क्या होता, मैं एक राजा होता, तो ये क्या है, मेरी इमेजिन है, मैं बन तो नहीं सकता हूँ लेकिन क्या है, इमेजिनेशन है। तो इमेजिनेशन के लिए सभी सब्जेक्ट के साथ हम वर का यूज करते हैं। जैसे if he were, sorry, if she were a queen, कि काश वो एक रानी होती है ना। तो यहाँ पर इस तरह के सेंटेंसेस को शो करने के लिए सभी के साथ वर का यूज किया जाता है, या फिर सेकंड फॉर्म का यूज़ किया जाता है। अगर मैं आपको डिटेल में बताऊं तो यहाँ पर सेकंड फॉर्म है, ये वर भी किस तरह से है, सेकंड फॉर्म है, लेकिन वर का ही यूज़ इसलिए किया है क्योंकि इमेजिनेशन दिखानी है, ठीक है। तो देखिए if I were a bird, कि अगर मैं एक पक्षी होता, I would fly in the sky, तो मैं क्या आकाश में उड़ पाता, ठीक है। तो इमेजिनेशन को शो करने के लिए भी किसका यूज़ किया जाता है, वुड का यूज़ किया जाता है। If you came to me I would help you, अगर तुम मेरे पास आए होते, यहाँ पर आया तो नहीं ना वो व्यक्ति, तो यहाँ फिर से क्या है, इमेजिनेशन की तरह ही है, सपोज कर रहा है कि if you came to me, अगर तुम मेरे पास आए होते, I would help you, तो मैं तुम्हारी सहायता कर देता। क्लियर है बात। अगला देखिए, if I were a king I would make you my chief adviser, अगर मैं राजा होता, अगर मैं राजा होता, अगर मैं किंग होता तो मैं तुम्हें क्या बना लेता, मेरा चीफ एडवाइजर बना लेता। क्लियर हो गई बात। अगला है देखिए, she would go to school by bus when she was in class tenth. जब वो क्लास टेंथ में थी तो तब वो बस से स्कूल जाया करती थी। तो पास्ट का कोई रूटीन है, पास्ट की कोई हैबिट है, या पास्ट का कोई जो आपका डेली रूटीन था, ठीक है, डेली रूटीन पास्ट के अंदर, पास्ट का डेली रूटीन, पास्ट का डेली रूटीन या फिर पास्ट की कोई हैबिट को शो करने के लिए भी किसका यूज़ आता है, पास्ट की कोई हैबिट को शो करने के लिए भी हम किसका यूज़ करते हैं, हम वुड का यूज़ करते हैं। ये चीज़ मैंने आपको बता दी है, ठीक है। तो she would go to school by bus when she was in class tenth. अगला देखिए, I would play cricket in my childhood. यहाँ चाइल्डहुड आ रहा है इसीलिए बात हो रही है कि बचपन की बात हो रही है, तो इसीलिए यहाँ पर वुड का यूज़ किया जाएगा कि मैं अपने बचपन में क्या खेला करता था, क्रिकेट खेला करता था। वुड की जगह यूज टू का भी यूज़ आप कर सकते हैं, ठीक है। वो पास्ट सिंपल का लेक्चर अगर आप देखेंगे तो उसमें मैंने इस बात को क्लियरली बताया हुआ है। He would rather die than beg. यहाँ पर रादर के साथ जब भी आपको एग्जाम में दिया जाएगा तो ध्यान रखिएगा वुड का यूज़ आपको करना है कि मैं मांगने से अच्छा मरना पसंद करूंगा, है ना, सॉरी वह यहाँ पर ही दिया हुआ है, तो he would rather die than beg कि वह मांगने से अच्छा मरना पसंद करेगा। तो यहाँ पर ये दो चीज़ों में प्रेफरेंस की बात यहाँ पर कह सकते हैं हम इसे कि प्रेफरेंस देना यानी कि चॉइस देना, तो उस लिए भी हम किसका यूज़ करते हैं, वुड का यूज़ करते हैं। आपको एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से रादर ध्यान रखना है कि रादर के साथ क्या यूज़ होता है, वुड यूज़ होता है, ठीक है। एग्जाम में आप इस तरह से क्लिक कीजिएगा इस क्वेश्चन को। You would rather study than to see a movie, कि तुम्हें मूवी देखने से अच्छा क्या करना चाहिए, स्टडी करनी चाहिए। तो यहाँ पर क्या यूज़ होगा, फिर से वुड का यूज़ होगा। रादर ध्यान रखिएगा, वुड यूज़ आएगा रादर के साथ। यहाँ पर कोई ऐसी विश जो कि नियर फ्यूचर आप चाहते हैं, उस विश के लिए भी किसका यूज़ आता है, जो आप अपने खुद के लिए चाहते हैं। तो ऐसे चाहने वाले सेंटेंस यानी कि विश करने वाले जो सेंटेंस होते हैं चाहने के लिए, है ना, कोई चीज़ आप करना चाहते हैं या बनना चाहते हैं, तो उसके लिए भी वुड का यूज़ आता है और लाइक टू के साथ आता है। ध्यान रखिएगा किसके साथ आता है वुड का यूज़, उस समय पर लाइक टू के साथ आता है। देखिए मैं लिख देता हूँ बोर्ड पर किसके साथ वुड का यूज़ लाइक टू के साथ आता है। I would like to be a doctor, I would like to be a doctor. Clear हो गई बात। प्लीज टेक योर टाइम, आप इन सभी चीज़ों को एक बार नोट डाउन कर सकते हैं, फिर उसके बाद हम चलेंगे आगे कुछ और सेंटेंसेस के ऊपर बात करेंगे, ठीक है।
आइए चलते हैं हमारे नेक्स्ट सेंटेंसेस के ऊपर। तो नेक्स्ट सेंटेंस में हमारा पहला सेंटेंस है कि we must follow the traffic rules, यानी कि यहाँ पर हमारी जो लीगल ड्यूटी है, यानी कि जो हमारा कानूनी कर्तव्य बनता है, उसको शो करने के लिए हम मस्ट का यूज़ करते हैं। तो we must follow the traffic rules. ऐसे ही नेक्स्ट सेंटेंस है कि we must pay our taxes, यानी कि हमें हमारे जो टैक्सेस हैं उन्हें पे करना चाहिए। तो यहाँ पर भी हम किसका यूज़ करेंगे, मस्ट का यूज़ करेंगे। He has five cars, he must be rich. यहाँ पर स्ट्रॉन्ग पॉसिबिलिटी को शो करने के लिए ध्यान रखिएगा, स्ट्रॉन्ग पॉसिबिलिटी आपको पढ़ाया हुआ है सारी चीज़ें पिछले वीडियो में, तो वहाँ पर जाके आप अच्छे से वीडियो को ज़रूर देखिएगा। He has five cars, he must be rich, यानी कि उसके पास पांच कार हैं तो वो ऐसा संभव है कि वो क्या होना चाहिए, रिच होना चाहिए, वो अमीर होना चाहिए। अब जिसके पास पांच कार हैं तो ये तो बहुत ही स्ट्रॉन्ग पॉसिबिलिटी बन जाती है कि वो क्या होगा, अमीर होगा। He got first rank in IAS exam, कि उसने आईएएस एग्जाम में फर्स्ट रैंक जो है प्राप्त की है। He must be intelligent, तो वो क्या होना चाहिए, इंटेलिजेंट होना चाहिए, या इसकी स्ट्रॉन्ग पॉसिबिलिटी होती है कि वो व्यक्ति कैसा होगा, इंटेलिजेंट होगा। यहाँ पर देखिए ऑट टू का यूज़ जो है ये एग्जाम में कई बार पूछ लिया जाता है, जनरली ये ज़्यादा पूछा नहीं जाता, लेकिन यहाँ पर अगर टू दिया हुआ होगा और टू से पहले आपको क्या चीज़ आ रही है, मॉरल ऑब्लिगेशन आ रहा है। ये ध्यान दीजिएगा मॉरल ऑब्लिगेशन के सेंस में, किस सेंस में, मॉरल ऑब्लिगेशन के सेंस में, यानी कि मॉरल जो हमारा कर्तव्य, हमारा जो नैतिक कर्तव्य है, उस सेंस में हम ऑट टू का यूज़ करते हैं। We ought to love our country. इसी तरह से we ought to work for the welfare of the nation, यानी कि हमें हमारे राष्ट्र के वेलफेयर के लिए, यानी कि हमें हमारे राष्ट्र के विकास के लिए जो है कार्य करना चाहिए। तो यहाँ पर भी क्या आएगा, इसीलिए हम ऑट टू का यूज़ करेंगे। इसी तरह से देखिए अगली चीज़ें देखिए, यहाँ पर ये अगली जो चीज़ें हैं ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। देखिए you need not stay here, यानी कि तुम्हें यहाँ रुकने की ज़रूरत नहीं है, यानी कि नेसेसिटी को, यानी कि आवश्यकता को, आवश्यकता को किस में दिखाने के लिए, आवश्यकता को नेगेटिव में दिखाने के लिए, नेसेसिटी को नेगेटिव में दिखाने के लिए हम नीड not का यूज़ करते हैं। अब यहाँ पर एक चीज़ ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर जो नीड not है, यहाँ पर जो नीड not है, ये need not as a helping verb हम कह सकते हैं या एज अ मॉडल वर्ब हम इसे कह सकते हैं। ठीक है, यहाँ पर नीड not किस तरह से यूज हो रहा है, as a modal verb use हो रहा है। लेकिन इसी तरह से दूसरे सेंटेंस में जो नीड है, you don't need to help me, यानी कि तुम्हें मेरी हेल्प करने की कोई ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर जो नीड है, ये नीड यहाँ पर as a main verb use हो रहा है। इस चीज़ को आप अच्छे से ध्यान रखें कि you need not stay here, यहाँ पर ये जो नीड not है ये तो क्या है, एक तरह का हेल्पिंग वर्ब है या फिर हम कह सकते हैं कि मॉडल वर्ब है। लेकिन दूसरे सेंटेंस में अगर हम बात करें you don't need to help me, यहाँ पर जो नीड है ये एज अ मेन वर्ब यहाँ पर काम कर रहा है। इसी तरह से देखिए नेक्स्ट सेंटेंस हम देखें, how dare he speak like this, यानी कि उसकी ऐसा कहने की हिम्मत कैसे हुई। यहाँ पर जो डेयर है ये dare as a modal verb use आ रहा है। कैसे यूज आ रहा है, as a as a modal verb यहाँ पर हम इसे यूज कर रहे हैं। यहाँ पर डेयर को एज अ मॉडल वर्ब यहाँ पर डेयर यूज कर रहा है, या फिर यहाँ पर हम बात कहें कि डेयर जो है as a modal verb use हो रहा है। इसी तरह से अगर नेक्स्ट सेंटेंस को आप देखेंगे ध्यान से, He does not dare to ignore me, यानी कि उससे उसकी हिम्मत नहीं है कि वो मुझे इग्नोर कर दे, है ना। यहाँ पर डेयर का जो यूज़ होता है, डेयर का यूज़ किस लिए होता है? प्रिजम्पशन या फिर प्रिजम्पशन या फिर डेफियंस के लिए यूज़ होता है। किसी दुस्साहस या चुनौती देने के लिए जो है हम डेयर का यूज़ करते हैं। दुस्साहस या चुनौती देने के लिए हम किसका यूज़ करते हैं? डेयर का यूज़ करते हैं। लेकिन यहाँ पर डेयर क्या है? As a modal verb use हो रहा है और डेयर एक मेन वर्ब की तरह भी काम करता है, जिसका मतलब क्या होता है? चुनौती देना या दुस्साहस करना, है ना। तो he does not dare to ignore me, यानी कि उसकी इतनी हिम्मत नहीं है कि वो मुझे इग्नोर कर दे, उसकी मुझे इग्नोर करने की हिम्मत नहीं है। तो इस तरह से हमने ये सारी एक्सरसाइज की और पिछला वीडियो भी हमने देखा इसी के साथ कि पिछला वीडियो हमारा जो है वो इसी से रिलेट करता है और उस एक्सरसाइज को हमने आज किया। तो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये वीडियो आपके लिए हो जाता है। तो अगर आप चैनल पर आज पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और अगर वीडियो ज़रा भी अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करें और साइड में बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें, क्योंकि इसी तरह के वीडियोस का नोटिफिकेशन जो है आपको टाइम पर मिल जाए तो आप क्या है कि अपनी स्टडी को बेहतर तरीके से कर सकते हैं। तो इसीलिए नोटिफिकेशन ज़रूर ऑन कर लीजिएगा, ठीक है। Thanks a lot for watching this video.